बुराई पे अच्छाई की जीत के इस पर्व को दसरा पर्व को प्राचीन समय से मनाया जाता है मानताई बहुत बड़ी हैं रामलीला मंचन के बाद में कल दसरा है और दसरा में रावन देहन का कारिय करम होना है जिसको लेकर बागपत के दिल्ली जमनोतरी हाईवे पर रिवर पार्क के सामने तीनों पुतले लगा दिये हैं कुमकरण, मेगनाथ और रावन का जिसको लेकर परसासन चाग चूबंद ववस्ता बनाए हुए है जिसमें के हजारों के संख्या में वहां लोगों की पोचने की संभावना है जो हर साल रहती है जिसको लेकर बागपत परसासन ने विसेश महाँ ट्रैफिक जो डाइवेट है वो कर दिया है और पार्किंग क की जो कारे करता हैं वो लगे हुए हैं ये जो है बागपत की पुराना कस्वे के आदर्स जो कमेटी है आदर्स रामलीला कमेटी है उसके दुआरा ये कारी करम किया जाता है और भव्या कारी करम किया जाता है इसमें अभी नेता की आने की उमीद बताई जा रही है लेकिन वि बुद्ध नजाराओ कल का होगा कल साम पांच बजे से और नो बजे तक का ये पूरा कारी करम है लगबाग चार गंटे का कारी करम है जिसको लेकर बागपत परसासन पूर्ण रूप से अलट है और चाक चोबन ववस्ताओं के बीच रावन देहन होगा अब देखने वाली ब पब्लिक आसपास शेतर की कितनी पोस्ति है ये कल बताएंगे और हमारे चैनल को लाइक वे सब्सक्राइब जरूर करें और जादे से जादे हमारी खबरों को शेर करें जिस से कि आपको तमाम हमारी जितनी भी खबरों का नोटिफिकेशन मेरे और कल महा से राम लीला मंच स रावन देहन से जो लाइव कवरेज हम आपको दिखाएंगे आप चकित रह जाएंगे जिस तरीके समाब भव्य कारेकरम की परसासन जो द्वारा तयारी और राम लीला जो कमेटी है उसके द्वारा तयारी की जा रही है कैमरा से यूग इसाथ देवेंदर चोहान लाइव जनादेश बागपत साब सपाई दो तिन दिन से चल रहा है क्योंकि विजय दस्मी का हमारा कारेकरम है करेकरम क्या रहेगा अब पिछ्छे जो है हमारे आप देख रहे हैं कि राउन कोब करन और बेगनाथ के पुतले पाहिन का दहन किया जाए ठीक यह बहुत अच्छे